गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो मार्केट ओपन हो चुका है, हमें कंटिन्यू एक ग्रीन मोमेंटम देखने को नजर आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करके गए थे तो वो अपना Profit Booking नहीं करने वाले, क्योंकि मार्केट अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो वो अपना ये एक्सपेक्टेड करते हैं मार्केट में भी वो कंटिन्यू मोमेंटम कर सकता है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे हमें कैसे काम करना चाहिए। देखिए यहाँ पे आपको बायर के और सेलर के स्टॉप लॉस कहाँ पे हैं वो देखने होते हैं सबसे पहले। तो बायर के स्टॉप लॉस तो आपको ये वाले नज़र आ रहे हैं। अगर हम सेलर के स्टॉप लॉस की बात करें तो मार्केट में जो यहाँ पे जो सेलिंग वगैरह करके गए थे उनको मार्केट ने ऑलरेडी ट्रैप कर चुका है। अब हमें दूसरा क्या पॉइंट देखना है कि यहाँ पे नियर बाई एक साइकोलॉजी लेवल है जिसके आसपास काफ़ी लोग पोजीशन बनाना पसंद करते हैं। और उसके बाद हमें क्या देखना है कि यहाँ पे कोई भी पोजिशनल स्टॉप लॉस आपको नज़र नहीं आएंगे, जो आपको अपर साइड नज़र आ रहा है यहाँ पे कोई भी पोजिशनल स्टॉप लॉस नज़र नहीं आएंगे। तो अब हमें देखना पड़ेगा कि मार्केट स्टॉप लॉस किस प्रकार क्रिएट करता है। अब देखिए ये डाउन साइड आ रहा है, अब ये डाउन साइड मोमेंटम कर रहा है, तो इस सेलिंग में आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए आपको, क्योंकि अगर देखिए आप अगर ये कंसिडर करते हैं कि इस बायर के स्टॉप लॉस खाने के लिए आएगा तो आने दीजिए, जब आपको एक मोमेंटम मिलना चाहिए। जैसे आपको ये देखिए अगर इसके अंदर ये स्पेस है ना, इसको फिलअप करने के लिए मार्केट जो ये डाउन साइड आ रहा है ना, तो ये पैसा कौन लगा रहा है ये आपको समझना पड़ेगा। तो विदाउट स्टॉप लॉस काम करना वाला है नहीं, तो मार्केट में जो ये पैसा लगा रहा है तो ये पता नहीं कहाँ तक अपना पैसा लगाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप सिचुएशन कभी भी अपनी पोजीशन मत बनाए। इसी प्रकार हम nifty में देखिए तो nifty में भी हमें वैसा ही मोमेंटम देखने को मिल रहा है, तो हमें देखना पड़ेगा थोड़ा सा nifty के अंदर जो ये गैप आपको नज़र आ रहा है ये काफ़ी अच्छा है, यानी कि मार्केट डायरेक्टली यहाँ तक आने की कोशिश नहीं करेगा। तो हम अब थोड़ा वेट करते हैं, मार्केट में देखते हैं किस प्रकार की सिचुएशन मिलेगी, क्योंकि अपर साइड कोई भी पोजिशनल स्टॉप लॉस नहीं है। और जो यहाँ पे बायर वगैरह है bank nifty के नियर बाई है बायर के स्टॉप लॉस, लेकिन nifty के आसपास नहीं है। तो nifty का हमें थोड़ा सा अलग सेंटीमेंट देखने को मिलेगा और bank nifty का अलग से देखने को मिलेगा। तो अभी हम स्टॉप लॉस को क्रिएट होने देते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप कहोगे सर ये बायर के स्टॉप लॉस खाने के लिए आ सकता है, आप यहाँ पे पुट साइड की पोजीशन क्यों नहीं बना रहे। देखिए इसमें कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, आने को आ, आ सकता है, एक रिस्की पोजीशन बनाया जा सकता है, लेकिन आप थोड़ा सा सेफ होना चाहते हो। अगर आप एक मार्केट को एक लर्निंग करना चाहते हो कि मार्केट कहाँ तक मोमेंटम कर सकता है, तो मार्केट को करने देते हैं स्टॉप लॉस क्रिएट, उसके बाद हम पोजीशन बनाएंगे। मे भी यहाँ पे एक पोजीशन बनाया जा सकता है, तो थोड़ा सा मैं वेट करता हूँ, अगर ये मार्केट यहाँ पे सस्टेन वगैरह करेगा तो मैं यहाँ पे एक पोजीशन क्रिएट करूँगा। तो चलिए हम यहाँ पे पोजीशन बना लेता हूँ, मैं पहले पोजीशन बना लेता हूँ, उसके बाद मैं आपके साथ डिस्कस करता रहूँगा मैं यहाँ पे पोजीशन क्यों बना रहा हूँ। 575 क्वांटिटी को हम ऐड करेंगे सबसे पहले, उसके बाद मैं ऐड करना चाहूँगा, थोड़ा सा वेट करूँगा कि मार्केट डाउन साइड आता है या अपर साइड जाने की कोशिश करता है, क्योंकि मार्केट देखिए यहाँ से अपर साइड भी जा सकता है और मार्केट डाउन साइड भी आ सकता है, दोनों ही सिचुएशन यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन प्रोबेबिलिटी कहाँ पे ज़्यादा है वो आपको देखना पड़ेगा। तो पहले मैं सेकंड पोजीशन भी बना लेता हूँ, कुछ प्रॉफिट में आ गए हम। तो पुट साइड की पोजीशन हम क्या करेंगे, 550 क्वांटिटी को हम यहाँ पे ऐड करेंगे।
तो मैंने सेकंड पोजीशन भी यहाँ पे बना लिया। करंट की बात करें तो फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड के अराउंड अपना प्रॉफिट नज़र आ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं मैंने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाई है और कितना प्रॉफिट या लॉस लेने वाले हैं। अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो हम ऑलमोस्ट प्रॉफिट ले सकते हैं, यहाँ से सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड तक प्रॉफिट ले जा सकते हैं। अगर हम लॉस की बात करें तो उतना ही हम लॉस लेने वाले हैं अगर हमारे मार्केट अपोजिट चला जाता है। अब बात करेंगे हम यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाई है। देखिए मार्केट में यहाँ पे आपको पता है कि बायर के स्टॉप लॉस अवेलेबल है, लेकिन जो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये जो आपको सेलिंग नजर आ रही है ये किसी ने रियल में सेलिंग की है। अगर यहाँ पे आप ये कहोगे सर किसी ने Profit Booking किया होगा, बिल्कुल भी नहीं, ये किसी ना किसी ने रियल में सेलिंग की है, इसीलिए वो अपनी पोजीशन में <clears throat> उनका ये स्टॉप लॉस मार्केट ने खाया। कुछ यहाँ पे वगैरह रहते तो उनको पूरा टारगेट कभी नहीं करता मार्केट। मार्केट को जो पैसा लगाने वाला होता है, जिसको दूसरे के स्टॉप लॉस खाने होते हैं, तो वो कभी भी ऐसी सिचुएशन में पैसा नहीं लगाया जिसको उसका अंदाज़ा ही नहीं कि मार्केट में अब वो पोजीशन है या नहीं। वो उतना ही पैसा लगाता है जहाँ तक मार्केट को उसे लगता है कि मार्केट में यहाँ पे उसके स्टॉप लॉस मिल सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मैंने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाई। देखिए यहाँ पे ये जो बाइंग वगैरह नजर आई थी इसमें मुझे कुछ स्टॉप लॉस मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करके गए थे मार्केट को उनके उनके स्टॉप लॉस पड़े हैं मार्केट में, तो ये वाला मोमेंटम मिल सकता है। तो इन दोनों सिचुएशन को देखते हुए मैंने यहाँ पे पोजीशन बनाई है। अब मैं वेट करता हूँ। करंट की बात करें तो फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड के अराउंड अपना प्रॉफिट चल रहा है। मार्केट में मैं आपको मोमेंटम दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है, किसी को ये डब्लू पैटर्न नजर आएगा, किसी को ये एम पैटर्न नजर आएगा, तो कौन किस प्रकार की पोजीशन बनाएगा वो डिपेंड करेगा उसका अपना अपना माइंडसेट के अकॉर्डिंग। लेकिन क्या अगर आपको यहाँ पे डब्लू पैटर्न के अकॉर्डिंग ट्रेड लेनी चाहिए? देखिए सिचुएशन आप केवल साइकोलॉजी लेवल को टारगेट नहीं कर सकती, साइकोलॉजी लेवल जस्ट आपके लिए एक नंबर है, लेकिन यहाँ पे जो बायर के स्टॉप लॉस पड़े हैं ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, पुट साइड की पोजीशन में जाना पसंद करोगे क्योंकि प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हायर है। अगर मार्केट को अपर साइड जाना है, मान लेते हैं मार्केट को अपर साइड जाना है, तो पहले ही आपको ये जो बायर नज़र आ रहे हैं मार्केट उनके स्टॉप लॉस खाएगा, उसके बाद मार्केट अपर साइड या डाउन साइड जा सकता है। उसमें कोई वो नहीं है कि मार्केट अपर साइड नहीं जाएगा, जा सकता है, लेकिन पहले यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करके गए हैं उनके स्टॉप लॉस कहाँ पे मिलेंगे आपको, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो उनके स्टॉप लॉस खाएगा, उसके बाद मार्केट अपर साइड या डाउन साइड चलता रहता है। तो अभी हम वेट करेंगे, देखते हैं क्या होता है। अभी हमारा सेवनटीन थाउजेंड के एटीन थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है। प्रॉफिट में हम होल्ड कर लेते हैं पोजीशन को। देखिए होता क्या है, अगर मैं एक्सपेक्टेड करता हूँ कि मार्केट में दस या बीस मिनट के अंदर मूवमेंट आना चाहिए, अगर वही मार्केट मेरा समय ले लेता दो या तीन घंटे, तो मेरे फिर सिचुएशन थोड़ा सा अलग हो जाता है, क्योंकि मेरा शेड्यूल होता है कहीं और भी, तो वो काम नहीं कर पाता हूँ। तो इसलिए मुझे अपनी पोजीशन को ना चाहते हुए भी काटना होता है। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप उस प्रकार का काम ना करें। लेकिन अगर होता क्या है कि हम गलत बातें पहले सीख लेते हैं, जो आपको अच्छी बातें बताई जाती है उसको आप ध्यान नहीं देते। तो गलत बातों से अगर आप करना चाहते हो तो मैं नहीं कहता कि आप मत करो, लेकिन कर सकते हो। लेकिन ये आपके लिए मेरा सजेशन रहता है, आपका पैसा है, आप अपने अकॉर्डिंग काम कर सकते हो। लेकिन ये जस्ट मेरा सजेशन रहता है कि आप उस प्रकार के काम ना करें जो मैं केवल जस्ट एक मोमेंटम के लिए करता हूँ। जैसे मैंने कल पोजीशन बनाया, उसमें मैंने फोर्टी थाउजेंड के अराउंड पहले ही लॉस प्रॉफिट बुक कर लिया, तो वो केवल एक मुझे मोमेंटम अंदाज़ा था कि एक मोमेंटम आएगा उसी में मैं अपना निकल जाऊंगा, क्योंकि ऑलरेडी मुझे दो तीन घंटे हो गए थे पोजीशन को होल्ड करते हुए। तो वो सिचुएशन होता है, मोस्टली मैं नहीं करता, मैं आपको रिकमेंडेशन भी नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि ये चीज़ें आपको बाद में तकलीफ़ दे सकती है अगर आपको ये इनकी चीज़ों की आदत पड़ गई। एक दो दिन आप भी कर सकते हो, मैं नहीं कहता अगर अगर आप डेली प्रॉफिट बना रहे हो तो एक दो दिन आप भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। मेरा कल लॉस हो सकता था, मैंने प्रॉफिट बना लिया, तो वो केवल एक सजेशन था। मानोगे तो अच्छी बात है, नहीं मानोगे तो उसकी भी अच्छी बात है, बाद में सीख जाओगे ये बातें। तो अभी हम वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे मार्केट में आप मोमेंटम देखिए किस प्रकार का आया हुआ है। मार्केट एक अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है, तो क्या ये ऐसे बुलिश मोमेंटम है या किस प्रकार का मोमेंटम, आप इसको किस प्रकार पहचानोगे? अगर देखिए मार्केट में जो स्टॉप लॉस की जो कैंडल होगी वो आपको बड़ी बड़ी कैंडल नजर आएगी, यानी कि मार्केट में ये जो कैंडल आई थी वो मान सकते हो आप स्टॉप लॉस की आई थी, ये जो कैंडल आई थी वो स्टॉप लॉस की आई थी। लेकिन जो ये आपको जो नज़र आ रहा है ये केवल और केवल आपको टेम्पटिंग किया जा रहा है। आप इसको किस प्रकार पहचानोगे? क्योंकि देखिए मार्केट में जो आपको धीरे धीरे जो मोमेंटम आता है वो आपको आपसे केवल बाइंग करवाई जा रही है कि आप मुझे बाय कर लो, बाय कर लो, क्योंकि आपको टाइम दिया जा रहा है कि आप कब अपना सेंटीमेंट चेंज करोगे, कब अपनी थिंकिंग बनाओगे कि मुझे बाय करना है। उसके बाद मार्केट आपके स्टॉप लॉस आसानी से आपको मिल जाएंगे, उसके बाद मार्केट मोमेंटम कर सकता है। तो अभी हम देखेंगे सिक्स थाउजेंड के अराउंड लॉस चल रहा है, चलने देते हैं। मार्केट अगर अपर साइड निकलेगा तब हम अपनी लॉस बुक करेंगे, अदरवाइज मार्केट में बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि मार्केट एक बार डाउन साइड आए, उसके बाद ये बायर को टेम्पटिंग करे अभी के लिए। अब जब मार्केट डाउन साइड आएगा तब हमें एक प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और इस बार जब मार्केट आएगा तो वो अपर साइड नहीं जाएगा, इस बार जब मार्केट आएगा वो अपर साइड नहीं जाएगा, वो कंटिन्यू करता जाएगा। तो हमें देखना पड़ेगा किस प्रकार का मोमेंटम हमें मिलेगा। जब मोमेंटम मिलेगा तब मैं आपको मिलूंगा। तो देखते हैं, अभी तो हम कुछ प्रॉफिट में नज़र आ गए हैं, तो देखते हैं ये प्रॉफिट चलता रहेगा तो ये हमारे लिए अच्छा है। मार्केट में देखिए अपना जो प्रॉफिट है वो थर्टी थ्री के अराउंड चलने लग गया है। अब मैं मार्केट में आपको एक सजेशन देना चाहूँगा। देखिए ये मार्केट यहाँ पे आसपास अपने सपोर्ट जोन के पास आया हुआ है, तो क्या आपको यहाँ पे बाइंग साइड की पोजीशन बनानी चाहिए? क्योंकि आप देखोगे सर कंटिन्यू हमें सेल ऑफ देखने को मिल रहा है, तो मैं भी मार्केट एक रिवर्स करे तो मेरे पास अच्छा ऑप्शन है कि यहाँ पे मार्केट सपोर्ट के पास आया हुआ है तो मैं यहाँ पे एक call साइड की पोजीशन बना लूँ। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि मार्केट यहाँ कहीं आया हुआ है तो आपको स्टॉप लॉस भी खा के जाएगा वो। ऐसे नहीं कि मार्केट यहाँ से तुरंत रिकवर कर देगा। ये बातें मैं आपको काफ़ी बार बताता हूँ कि मार्केट जब एक सेंटीमेंट बनाने के लिए आया है ना तो वो पूरा कंप्लीट करके जाएगा। जब तक उसका काम पूरा नहीं होगा तब तक मार्केट अपर साइड नहीं जाने वाला। तो अब ये मार्केट डाउन साइड आया है, तो अभी ये जो यहाँ, यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करेंगे उनके स्टॉप लॉस खाएगा, उसके बाद मार्केट अप साइड या डाउन साइड जाए उसमें हमें कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद हम अपना प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाएंगे।
तो अभी मार्केट को हम चलने देते हैं। nifty देखिए अपर साइड जाने की कोशिश कर रहा है, bank nifty डाउन साइड जाने की कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि यहाँ पे bank nifty को बायर के स्टॉप लॉस चाहिए और nifty देखिए थोड़ा सा दूर है, बायर के स्टॉप लॉस से थोड़ा दूर है, तो इसलिए वो डाउन साइड नहीं आना चाहता। लेकिन bank nifty आसपास आया हुआ है तो इसमें नेगेटिव साइड का मोमेंटम हमें मिलना चाहिए। तो देखते हैं क्या होता है। अभी हमारा प्रॉफिट फिर से ट्वेंटी वन के राउंड हो गया, कोई तकलीफ नहीं है, आ जाएगा मोमेंटम। जब हमें पता है कि मार्केट के पास हमारे पास समय है कि मार्केट को हम देख सकते हैं, तो हम प्रॉफिट लॉस को भी देख सकते हैं। तो होल्ड करते हैं पोजीशन को, देखते हैं क्या होता है। बात करें तो हमारा जो प्रॉफिट है वो सिक्सटी नाइन सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड चल रहा है। मार्केट में एक मोमेंटम आया हुआ है तो आने देते हैं। क्या यहाँ पे अपना Profit Booking करना शुरू कर दें? तो पहले मैं अपना Profit Booking करना शुरू कर देता हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट मार्केट ने हमारा जो टारगेट है वो अचीव कर लिया है, लेकिन मार्केट थोड़ा सा रिकवरी कर रहा है। लेकिन जल्दी से रिकवरी तो नहीं आएगा, मैं ये नहीं कहता जल्दी से रिकवरी आ जाएगा, लेकिन एक अमाउंट ऑफ प्रॉफिट के बाद तो निकलना पड़ता है। तो हमने यहाँ पे कितना booking किया, सिक्सटी सेवन थाउजेंड के अराउंड हमने Profit Booking कर लिया। क्यों booking किया? देखिए मार्केट में हमें क्या चाहिए था, तो यहाँ पे बाइंग वगैरह करके गए थे, मार्केट उनके स्टॉप लॉस खा जाए, उसके बाद हमें कोई तकलीफ नहीं है, मार्केट रिकवर करे या ना करे वो मार्केट का अपना काम है। अब हमने अपना Profit Booking कर लिया। हमने क्यों booking किया? क्योंकि यहाँ पे जो बायर वगैरह किए थे मार्केट ने उनको काफ़ी टाइम दे दिया, जिसने कभी कभी इस डर के अंदर पोजीशन बना निकाल दी हुई। इसमें तो डेफिनेटली सभी ने अपनी यहाँ पे जो बाइंग वगैरह की था उसने अपनी पोजीशन निकाल दी थी। अब मार्केट थोड़ा सा स्टॉप लॉस वगैरह दोबारा से क्रिएट करेगा, दोबारा से डाउन साइड जा सकता है, अपर साइड जा सकता है। हमें अभी दोबारा पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। आपने एक Profit Booking किया, अब आप मार्केट में आराम से जाओ, एक दो घंटा फ्रेश होके आओ, दोबारा अगर पोजीशन बनाए, अगर आपको कोई अपॉर्चुनिटी नज़र आती है तो आप वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो, वो कर सकते हो काम। लेकिन बैक टू बैक अगर आप पोजीशन बनाना शुरू कर दोगे तो मार्केट आपको पैसा बना के नहीं देगा। क्योंकि होता क्या है कि मार्केट में आपको एक टाइम लिमिट के बाद आपका भी माइंडसेट ख़राब कर सकता है मार्केट, क्योंकि बार बार चार्ट को देखोगे तो आप कुछ टाइम फ्रेश होने के लिए अपने आप को समय दो, तो उसके बाद आप पोजीशन बना, बना सकते हो। सेवन, सिक्सटी सेवन थाउजेंड के अराउंड हमने Profit Booking कर लिया, ऑलमोस्ट उतने की हमने बात की थी, सिक्सटी थाउजेंड सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड अपना Profit Booking करेंगे, तो ऑलमोस्ट रिस्क रिवार्ड हमने सेम ही रखा है। नाइन ट्वेंटी वन के अराउंड हमने पोजीशन बनाई थी, दस बजे हमने अपनी पोजीशन को निकाल दिया। अगर ये मोमेंटम तेज़ी का होता, अगर मार्केट साइडवेज नहीं होता तो मैं एट्टी थाउजेंड नाइन्टी थाउजेंड तक भी जाना पसंद करता था, लेकिन मार्केट मुझे लग रहा है कि साइडवेज है तो थोड़ा सा मैं पहले ही अपनी पोजीशन को booking कर रहा हूँ, लेकिन एक प्रॉपर रिस्क रिवार्ड के बाद ही निकल रहा हूँ।